आप सभी साथियों को जय हिंद। स्वागत है आप सभी लोगों का अध्ययन मंत्र के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम प्रबल है। आप सब लोगों को पता है कि हम लोग बात करते हैं NCERT सीरीज में। हम लोग किस चीज की बात करते हैं? NCERT series to the point, यानी बिना कोई बात घुमाए, बिना कोई बात बनाए, उस चैप्टर की जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको हम लोग बात कर रहे हैं। आज हम लोग क्लास सेवन की NCERT को शुरू कर रहे हैं और आप लोगों को पता है कि आज हम लोग पढ़ने जो हम लोगों का टाइटल है वो क्या है, कम समय में काम की बात। तो आप लोग डेली इस क्लास को देखिए और आप सभी लोगों से अनुरोध है कि अगर आपको लगे कि ये क्लास बहुत ही ज्यादा जरूरी है तो अपना भरपूर मात्रा में प्यार दीजिएगा। हो सकता है कि एक दिन आप लोग आलस करें तो दूसरे दिन हम क्लास बंद कर दें। आप लोगों को डेली क्यूरियोसिटी के साथ पढ़ना है। पढ़ने के बाद लास्ट में जो भी फीडबैक होता है, क्वेश्चन का आंसर होता है, आपको जरूर कमेंट में लिखना है। एक दिन भी आप लोग आलस कीजिएगा, लापरवाही कीजिएगा तो ये क्लास इतनी प्यारी सी, इतनी अच्छी सी जो आपको हमने ध्यान में रख करके बनाया है और बनाते हम सब लोग लगातार, वो बंद कर दी जाएगी। तो आप सब लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में इस क्लास को अपना प्यार और स्नेह दीजिए आप सब लोग। तो आज हम लोग NCERT सीरीज में क्लास सेवन की पॉलिटी को स्टार्ट कर रहे हैं, जिसका जो चैप्टर वन है वो आप लोगों का है समानता। देखिए, जब भी हम समानता के बारे में बात करते हैं, इक्वलिटी के बारे में बात करते हैं, तो इक्वलिटी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, जो हमारा संविधान है, जो हमारे भारत का संविधान, भारत का संविधान क्या कहता है कि सारे के सारे लोग कानून के नजर में बराबर हैं, कोई ऊपर नहीं है, कोई नीचे नहीं है, कोई आपके छोटा कोई बड़ा नहीं है। अनुच्छेद चौदह से अठारह में ये समानता के अधिकार के बारे में, यानी देश में कहीं पे भी आ सकते हैं, जा सकते हैं, आप किसी भी सार्वजनिक स्थल पे आप आ सकते हैं, जा सकते हैं, किसी भी होटल में, रेस्टोरेंट में बैठ करके खा सकते हैं, आप पी सकते हैं, कोई दिक्कत की बात आपकी नहीं है। यानी समानता, और समानता की जरूरत के ऊपर ही, क्योंकि हमारे देश में, हमारे समाज में आपके बहुत लंबे समय से इनइक्वालिटी, गैर बराबरी, आपकी छुआछूत, ये जो आपकी अस्पृश्यता, इस प्रकार की ये जो कुरीतियां हैं वो देखने को मिली। हमारा संविधान जैसे ही बना तो उसमें पूरे तरीके से समानता को स्टैब्लिश किया गया भाई। तो जब हम भारतीय लोकतंत्र के बारे में बात करते हैं, इंडियन डेमोक्रेसी में जब हम इक्वलिटी के बारे में जब हम बात करते हैं, तो आप लोगों को पता है कि संसद यह हमारे देश की सबसे बड़ी हमारी पंचायत होती है भाई। ये हमारी क्या है, तो देश की सबसे बड़ी पंचायत के तौर पे, देश की सबसे बड़ी पंचायत के तौर पे, देश की सबसे बड़ी पंचायत के तौर पे हम लोग किसको देखते हैं, तो देश की सबसे बड़ी पंचायत के तौर पे हम लोग पार्लियामेंट को देखते हैं। पार्लियामेंट हमारे देश की सबसे बड़ी पंचायत है, जहां पे हम अपने प्रतिनिधियों को निर्वाचित करके, चुन करके भेजते हैं और वो हमारे लिए नियम बनाते हैं, कानून बनाते हैं, किसी के साथ भी किसी भी व्यक्ति के साथ कुछ भी आपकी गलत ना हो। तो भारतीय लोकतंत्र में समानता आप देखिए कॉन्स्टिट्यूशन के माध्यम से और समय समय पे अलग अलग आपके नियम कानून के माध्यम से, तो एक समानता संविधान के माध्यम से सुनिश्चित होती है, दूसरा संसद के द्वारा अलग अलग समय में अलग अलग कानून बना करके आपके सुनिश्चित करी जाती है। अब आप लोगों को पता होगा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो आपके दूसरा गोल है, एस डी जी में जो दूसरा गोल है वो गोल क्या है? जीरो हंगर, भूखमरी को समाप्त करना। अब देखिए जैसे आप विद्यालय में देख लीजिए, बहुत सारे बच्चे पढ़ने नहीं जाते थे, उसके पीछे कारण क्या होता था, उनका पेट भरा नहीं होता था। अब यहाँ पे मिड डे मील का कॉन्सेप्ट आया, मध्यान्ह भोजन का कॉन्सेप्ट आया। तो मध्यान्ह भोजन का जब कॉन्सेप्ट आया तो सबसे पहले तमिलनाडु ने इसको लागू किया। सुप्रीम कोर्ट को ये जब समझ में आया कि भाई बहुत अच्छी योजना है, इसके चलते सारे बच्चों को भरपेट भोजन भी मिलेगा और जो विद्यालय नहीं जाते हैं भूखे पेट होने के कारण वो विद्यालय में रुकेंगे, पढ़ेंगे और वहां से मिड डे मील। और मिड डे मील में क्या है कि सारे के सारे विद्यार्थी, चाहे आप किसी भी वर्ग से आप आते हैं, किसी भी वर्ग से आप आते हैं, एक साथ बैठ करके आपको खाना है। कौन सी थाली में खाना है तो वो थाली अलग से डिसाइड नहीं होगा, वो प्लेस अलग से डिसाइड नहीं होगा, वो अलग अलग ग्रुप भी आपको नहीं बनाए जाएंगे। सारे लोगों को इस बात के बारे में ध्यान रखने की जरूरत है कि सब लोग मिलजुल करके वहां पे क्या करेंगे भाई, खाएंगे। इसके चलते जो समाज में आपकी जो असमानता होती थी, जो समाज में आपकी छुआछूत होता था, उसमें भी कहीं ना कहीं कमी आपके आएगा और सब लोग यहाँ पे एक साथ बैठेंगे, एक साथ खाएंगे, तो ये जो गैर बराबरी है वो मिटेगा, जो असमानता की भेदभाव है मिटेगा, एक दूसरे से जो घृणा करने और एक दूसरे से आपके दूर होने की बात है जो आपके नजदीकी बढ़ेंगी, एक दूसरे के साथ लोग लोग लेकर के आएंगे। तो जो sustainable development goal zero to है, जीरो हंगर, उसकी दिशा में भारत में एक महत्वपूर्ण आप कदम देख सकते हैं। अब जैसे ओम प्रभा ओम प्रकाश आपके वाल्मीकि एक आपके दलित बालक है, उसके साथ किस तरीके की समस्याएं आपके समाज में होती रही, क्यों? क्योंकि एक खास वर्ग से आने के कारण लोगों ने अपने मन में पूर्व धारणा और रूढ़िवादिता के अकॉर्डिंग उसके साथ बहुत गलत बर्ताव किया, उसको विद्यालय से दूर रखा गया, उसको सारी आपकी जो सुविधाएं हैं उससे दूर रखा गया भाई। तो अब आपने बोले कि क्या सर इंडियन डेमोक्रेसी में सब कुछ ठीक हो गया है, इक्वालिटी एस्टेब्लिश हो गया? हमने बोले कि देखो हमारे संविधान ने, हमारे कानून ने तो इसकी व्यवस्था कर दी है, पहले से बहुत स्थिति ठीक है, लेकिन अभी भी हमें इस दिशा में काम करने की जरूरत है। लेकिन क्या दूसरे डेमोक्रेसी में सर इस प्रकार की इनइक्वालिटी नहीं देखने को मिलती है? बिल्कुल। और दूसरे देशों में इस प्रकार की इनइक्वालिटी के खिलाफ में मूवमेंट हुए हैं। जैसे हम लोग बात करें issues of inequality in other democracy, अन्य लोकतंत्र में समानता के मुद्दे, जैसे यू एस ए में देखिए तो यू एस ए में आपके बहुत समय पहले जो अफ्रीकन ओरिजिन के लोग थे आपके मजदूरी करने, काम करने आपके यू एस ए में आए थे, उनको हमने क्या कह करके संबोधित किया, अफ्रीकन अमेरिकन कह करके संबोधित किया। अब उनके साथ यू एस ए में दोयम दर्जे का व्यवहार होता था। उन्नीस सौ पचास के आसपास जो अफ्रीकन पीपल थे, जो अफ्रीकन अमेरिकन थे, उन्होंने अपने अधिकार के लिए आवाज उठाना शुरू किया। उसी संदर्भ में रोजा पार्क्स एक महिला है जो डेली काम करके आती है। यू एस ए में उस समय एक कानून था, उस समय ये बात थी कि भाई अगर कोई भी कोई भी ब्लैक अगर सीट पे बैठा हुआ है और व्हाइट आपको दिख गया तो उस गोरे के लिए उस काले को अपना सीट छोड़ करके खड़ा हो जाना है। एक बार थकी हारी रोजा पार्क्स उन्नीस सौ पचपन की बात है, उन्नीस सौ पचपन की बात है, वो आ रही थी और उन्होंने अपना सीट छोड़ने से इनकार कर दिया। उसी मूवमेंट को हम लोग सिविल राइट्स मूवमेंट की शुरुआत, नागरिक अधिकार आंदोलन की शुरुआत मानते हैं। आखिरकार लोग इससे जुड़ते गए, लोगों ने अपने अधिकार के लिए बात करी और आखिरकार उन्नीस सौ चौसठ में आपके एक्ट बनाया गया, सिविल राइट्स एक्ट बनाया गया, जिसके थ्रू बाहर जो अमेरिका के जो आपके विद्यालय है, जो कॉलेज है, जो सार्वजनिक स्थान है, उन सब जगह पे ये जो ब्लैक पीपल थे इनको भी समान अधिकार मिलने लगा। लेकिन इसके लिए इनको संघर्ष करना पड़ा था। और ये संघर्ष आप भारत के संविधान में देखेंगे तो भारत के संविधान में जब आप देखेंगे तो हमारे मौलिक अधिकार में अनुच्छेद चौदह से अठारह तक, आर्टिकल चौदह टू अठारह किसके बारे में बात करी गई है भाई? तो राइट टू इक्वालिटी के बारे में बात की गई है भाई। किसके बारे में बात की गई? तो राइट टू इक्वालिटी यानी आपके समानता के अधिकार के बारे में बात की गई है। उसी में से आर्टिकल पंद्रह क्या कहता है कि भारत में किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धर्म के आधार पे, उसके मूल वंश के आधार पे, उसकी जाति के आधार पे, लिंग के आधार पे, जन्म स्थान के आधार पे, इनमें से किसी भी आधार पे किसी भी प्रकार का कोई भी भेदभाव नहीं किया जा सकता है। किसी भी प्रकार का कोई भी भेदभाव नहीं किया जा सकता है। ये संविधान, ये कॉन्स्टिट्यूशन पूरे तरीके से इसके ऊपर क्या लगाता है भाई? प्रतिबंध लगाता है। इस प्रकार का कोई भी आदत, कोई भी व्यवहार बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं है। किसी भी सार्वजनिक, किसी भी आपके घाट पर जाकर के लोग स्नान कर सकते हैं, कुएं से पानी पी सकते हैं, कहीं भी बैठ सकते हैं और आपकी किसी भी काम में उनसे ये नहीं पूछा जाएगा कि आपका क्या है, किस तरीके का है। तो हमारे संविधान ने भारत में समानता को स्थापित करने के लिए संविधान के अंतर्गत ये बातें करी है। तो जो संविधान के जनक कहे जाते हैं बाबा साहब अंबेडकर, उन्होंने भी बात कही कि आत्मसम्मान सबसे बड़ी चीज है और आत्मसम्मान के साथ समझौता करके जीवन जीना वो ना जीने के बराबर होता है। इसीलिए हमारे संविधान में इन सारी बातों की चर्चा आपकी करी गई है भाई। अब जैसे समाज में अलग अलग तरीके के लोग होते हैं, और अलग अलग तरीके से उनके साथ व्यवहार होते हैं। जैसे हमारे समाज में दिव्यांगजन भी आपके होते हैं, तो दिव्यांगजन के साथ बिल्कुल अलग तरीके का व्यवहार किया जाता था, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था, जैसे महिलाओं के साथ किया जाता था। तो भाई हमारे संविधान ने बोला कि अब कोई भी अलग नहीं है, right to equal opportunity, equality of opportunity, समानता का अधिकार, पुरुष हो चाहे महिला हो। आर्टिकल चौदह में लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं हो सकता है। उसके बाद आप आर्टिकल सोलह में इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, सत्रह में क्या बोला गया कि अस्पृश्यता का अंत, और अठारह में बोला गया कि न कोई राजा न महाराजा, सब लोग हमारे देश के नागरिक है और सब लोग इक्वल है भाई। तो दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम दो हज़ार सोलह आया और इसके थ्रू क्या किया गया कि जो भी दिव्यांग है उनके आपके फ्री एजुकेशन की व्यवस्था आपकी करी गई, उनके आपके फ्री एजुकेशन की व्यवस्था आपकी करी गई। और बोला कि जो भी पब्लिक प्लेस है, चाहे हॉस्पिटल है, चाहे विद्यालय है, चाहे कोई भी, तो वहां पे उनके उतरने और चढ़ने के लिए स्लोप का फॉर्मेशन आपको किया जाएगा और ये सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो दो हज़ार सोलह के एक्ट में ये बात करी गई है। लेकिन अभी भी आपके डेमोक्रेसी के सामने चैलेंज है कि ये अभी भी जब हम लिखित रूप से बात करें तो ये हमारे संविधान में, हमारे कानून में सब जगह पे है, लेकिन अभी भी समाज में कहीं कहीं पे ऐसे उदाहरण देखने को मिलते हैं जो कहीं ना कहीं इस प्रकार के डिस्क्रिमिनेशन, इस प्रकार के भेदभाव को प्रदर्शित करते हैं, जो ठीक बात आपके नहीं है। इसका मतलब कि हमारे डेमोक्रेसी के सामने ये चैलेंजेज है। हमें, हमारी सरकार को, हम सब लोगों को इंडिविजुअल लेवल पे भी इसके बारे में सोचना जरूरी है भाई। अब देखो यहाँ पे कुछ वर्ड है, ये universe universal adult adult franchise, जिसको हम लोग बोलते हैं सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार बोलते हैं भाई, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। यानी कोई व्यक्ति जो अठारह या अठारह साल से ज्यादा की उम्र का है तो वो अपना मत दे सकता है, अपने प्रतिनिधि को इलेक्ट कर सकता है। डिग्निटी का मतलब क्या होता है भाई? डिग्निटी का मतलब क्या होता है भाई? डिग्निटी का मतलब होता है गरिमा, यानी आपके साथ कुछ भी हम ऐसा बर्ताव ना करें कि आपको किसी भी प्रकार की समस्या हो और आपकी कहीं ना कहीं आत्मसम्मान को ठेस पहुंचे। फिर कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान, संविधान क्या है भाई? तो संविधान एक दस्तावेज है जिसमें बहुत सारे कानून आपके बनाए गए हैं, बताए गए हैं, जो नागरिकों के अधिकार को, देश की एकता अखंडता को सुरक्षित और अक्षुण्ण और आपकी मजबूत करता है भाई। सिविल राइट्स मूवमेंट जो आपने देखा उन्नीस सौ पचपन में नागरिक अधिकार आंदोलन जो आपके एफ्रो अमेरिकन के द्वारा किया गया, बाद में एक्ट बना करके उनको यह अधिकार दिया गया। तो इससे रिलेटेड ये सारे के सारे पॉइंट्स थे। अब आप लोगों को क्या करना है, होमवर्क में दो क्वेश्चन आप लोगों को बताना है। पहला क्वेश्चन ये बताना है पहला क्वेश्चन ये आप सब लोगों को बताना है कि वोट देने की उम्र हमारे देश में, वोट देने की उम्र हमारे देश में क्या है भाई? तो कितनी उम्र के लोग वोट देने की उम्र हमारे देश में क्या है, ये बात बताना है। दूसरा बात है कि रोजा पार्क्स, रोजा पार्क्स कहां से आपके संबंधित थी भाई? रोजा पार्क्स कहां से आपके संबंधित थी, किस देश से संबंधित थी जिन्होंने नागरिक अधिकार आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो ये दोनों के दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिएगा। हमें उम्मीद है कि ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो ऑनलाइन कोर्सेज के लिए अध्ययन मंत्र कनेक्टेड एप्लीकेशन पे जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, सेशन को शेयर करें और फीडबैक और आंसर देना आप लोग बिल्कुल ना भूलें। अगर ये क्लास आप लोग लगातार चाहते हैं, बंद नहीं करवाना चाहते हैं तो आप सभी को ढेर सारा प्यार, आप सभी को जय हिंद।